साइंस इस श्रृंखला में मैं options गुरु नरेश इस श्रृंखला के पहले इस श्रृंखला के इस एपिसोड में आपका स्वागत करता हूं। हम हाल ही में एक नया सीरीज शुरू किया है जिसका नाम है कल आज और कल। इसमें हम कुछ ट्रेड्स देते हैं और उस ट्रेड्स का स्टडी हम दूसरे दिन करते हैं। इसलिए कल आज आज हम कुछ ट्रेड्स देंगे, उसका स्टडी हम कल करेंगे। इस तरह आज कल और कल आज और कल यह नाम दिया गया है इस श्रृंखला में। देखिए, हम मेरे वेबसाइट में जाते हैं, मैं शॉर्ट इंट्रोडक्शन देता हूँ, मेरे बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। मैं नाइनटीन नाइन्टी वन से इस मार्केट में हूँ। मैंने options पर काफ़ी आर्टिकल्स लिखे हैं लोकसत्ता में। रिस्कलेस हेजिंग पर मेरा एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में रिसर्च पेपर पर मुझे सर्टिफिकेट ऑफ एक्सेलेंस दिया गया है। और मेरे कुछ कोर्सेज के बारे में आप जान सकते हो जिसमें मीटा है, master in technical analysis, C T P T, contrarian theory for professional traders, O S P T and option science for professional traders. दोस्तों देखिए, ये वीकली चार्ट है nifty का। nifty का वीकली चार्ट में आप देखोगे कि कम्प्लीटली हॉरिजॉन्टल मार्केट है, कंसोलिडेशन मार्केट है। यहाँ से काफ़ी मतलब सात सितंबर अठारह को जो हाई बना था उससे काफ़ी नीचे आ चुका था दो नवंबर को, और आज दोनों के बीच में है। सो एक कंसोलिडेशन में हम डेली चार्ट में देखते हैं। डेली चार्ट अगर देखोगे तब भी आपको लगेगा कि हम कंसोलिडेशन में हैं। तो वीकली पोजीशन के लिए हमको क्या करना है, डेली पोजीशन के लिए क्या करना है और intraday के लिए हम क्या करना है, ये हमको देखना है। थर्टी डेज थर्टी मिनट्स का लिए हम ग्राफ देखें तो intraday में उपयोग होता। तो कुछ लेवल्स है, कुछ प्रा, कुछ प्राइजेस हैं जिसके प्राइस हमारा एक contrarian theory है, उसी contrarian theory के मद्देनज़र हम ट्रेड करते हैं। तो आप आपने देखा होगा कि हमारे हिसाब से अगर यहाँ पर मार्केट जाता है तो यहाँ से मार्केट गिरना शुरू हो जाएगा। तो eleven thousand zero zero three इसके ऊपर इसके नीचे जब जाता है तो हम सेल करेंगे और one one zero forty three ये हमारा stop loss लगा। देखिए दोस्तों, हमारा एक थ्योरी है contrarian theory. This is not a regular technical analysis. Regular technical analysis में ट्रेंड को ज़्यादा फॉलो किया जाता है और डिफरेंट डिफरेंट ऑसिलेटर्स, इंडिकेटर्स और चीज़ यूज़ करते हैं।
और हमने देखा है कि रेगुलर टेक्निकल एनालिसिस जो है वो टाइम फ्रेम पर टाइम फ्रेम पर डिपेंडेंट होता है। जैसे कि हमने डेली देखा तो अलग दिखता है, तीस मिनट का देखा तो अलग दिखता है। हमें डेली में बाइंग दिखेगा, तीस मिनट में सेलिंग दिखेगा, वीकली में सेलिंग दिखेगा। तो इसका मतलब ये होता है कि हम कोई भी ट्रेड लेने जाते हैं तो हम फंस जाते हैं। इसके लिए एक हमारे डेवलप किया है contrarian theory और बहुत ही अच्छे तरह से स्टूडेंट्स पैसा कमाते हैं। उसी के बारे में हम आज चर्चा करेंगे और उसी के बेसिस पर हम लेवल निकालेंगे, उसी के लेवल पर ट्रेड, उसी के लेवल से हम ट्रेड लेंगे और हम वह ट्रेड देखेंगे देखेंगे मतलब जब पाँच तारीख को मार्केट पाँच तारीख को जब मार्केट ओपन होगा तब हम उसका रिसर्च देखेंगे। उसी तरह से हम intraday के लिए जब सेल करना है, सॉरी बाय करना है, तो हम बाय करेंगे दस हज़ार एट नाइन्टी एट के ऊपर जब जाएगा तब हम बाय करेंगे। हमारा stop loss रहेगा, छोटा सा stop loss रहेगा, वो रहेगा दस हज़ार आठ सौ चालीस, दस हज़ार आठ सौ चालीस हमारा stop loss रहेगा। ये हमारा पहला stop loss रहेगा और ये हमारा पहला टारगेट रहेगा इलेवन थाउजेंड जीरो थ्री और सेकंड टारगेट रहेगा eleven thousand one seventy three. तो मैं मैं ऑलरेडी मैंने यहाँ बना के रखा है, तो हम मेरे प्रोजेक्टर इसमें जाएंगे। तो जैसे कि मैंने एक्सप्लेन किया है कि आज का डेट है एक मार्च दो हज़ार उन्नीस, यहाँ मैंने एनालिसिस किया है और ये नेक्स्ट डे के लिए या उसी तरह से ये नेक्स्ट वीक के लिए है। नेक्स्ट डे बोले तो पाँच तारीख को मार्केट ओपन होगा, दो तीन चार तीन दिन मार्केट बंद है और करंट मार्केट है दस हज़ार नाइन सिक्सटी थ्री। swing में मतलब swing चॉइस है तो ग्राफ हम वीकली देखते हैं, कंसोलिडेशन है, नॉन डायरेक्शनल ट्रेड है। You can sell the call of ग्यारह हज़ार चार सौ या you can short the put of ग्यारह हज़ार पाँच सौ। इसकी कीमत काफ़ी कम है, तेरह चौदह रुपये रहेगी, बट या ये नाइन्टी फाइव परसेंट पॉसिबिलिटी है आपका पैसा मिलने की। इसी तरह से डे का स्टडी किया, डे का ग्राफ स्टडी किया, उसमें भी हमने कंसोलिडेशन देखा, जैसे कि मैंने अभी बताया दो मिनट के पहले, स्लाइटली बेरिश है, स्लाइटली बेरिश है। अब डेली कैंडल्स देखोगे तो सब लोगों को लगेगा कि बुलिश है, लेकिन जैसे कि मैंने बताया कि हम कॉन्ट्रारियन व्यू लेते हैं, हम उल्टा व्यू लेते हैं, नॉर्मल लोगों से उल्टा सोचते हैं, इसके लिए मैं स्लाइटली बेरिश किया हूँ। इसको भी ये शॉर्ट कॉल या शॉर्ट पुट कर सकते हैं। इसका लेवल ग्यारह हज़ार चार सौ के से कम कर सकते हैं, इसको दो सौ दो सौ रुपये से इसको दो सौ से कम कर सकते हैं, पुट को दस दस हज़ार सात सौ कर सकते हैं, आ, अच्छा मुनाफा मिल सकता है इसमें। लेकिन अगर आप intraday करना चाहते हैं, intraday या ज़्यादा ज़्यादा नेक्स्ट डे के लिए बी टी एस टी और एस टी बी टी के लिए, तो शॉर्ट अगर करना है तो हम जब मार्केट ऊपर जाएगा, करंट मार्केट है दस हज़ार नाइन सिक्सटी थ्री, ये जब चालीस पॉइंट ऊपर जाएगा नियर अबाउट, तो ग्यारह हज़ार जीरो थ्री ऊपर जाने के जाके वहाँ से जब गिरेगा तब हम सेल करेंगे। हमारा stop loss रहेगा ग्यारह हज़ार फोर्टी थ्री और हमारा लॉस रहेगा इस वक्त मैक्सिमम चालीस पॉइंट, और मेरा फर्स्ट टारगेट रहेगा दस हज़ार एट नाइन्टी एट जिसमें प्रॉफिट एक सौ पाँच रहेगा। मेरा सेकंड टारगेट रहेगा दस हज़ार सिक्स फोर्टी एट, दस हज़ार सिक्स फोर्टी एट और जिसमें मेरा प्रॉफिट रहेगा थ्री फिफ्टी फाइव। सिमिलरली अगर ये नीचे गिरता है, falls below and then goes up, दस हज़ार एट नाइन्टी एट के ऊपर जाता है, जो मेरा फर्स्ट टारगेट था यहाँ नीचे आके वहाँ से जब ऊपर जाता है तो मेरा stop loss रहेगा दस हज़ार एट फोर्टी जिसमें आ, मेरा लॉस मैक्सिमम फिफ्टी एट पॉइंट है और मेरा फर्स्ट टारगेट है ग्यारह हज़ार जीरो जीरो थ्री, इसमें प्रॉफिट मिलेगा एक सौ पाँच। ये रिस्क रिवार्ड रेशो मैच नहीं होता है, लेकिन ये मेरा पहला टारगेट है। मेरा सेकंड टारगेट है ग्यारह हज़ार one seventy three, that is two seventy five. यहाँ पर रिस्क रिवार्ड रेशो काफ़ी मैच करता है। देखिए दोस्तों, अब हम bank nifty में जाएंगे। बैंक bank nifty का हम ग्राफ देखेंगे और बैंक दोस्तों ये bank nifty का वीकली चार्ट है। इस चार्ट में भी हमको लगता है कि हम बेरिश हैं। बहुत लोगों को ये कन्फ्यूजन होता है कि जब लोग बुलिश रहते हैं तो मैं कहता हूँ मैं बेरिश हूँ। उसके इसके लिए contrarian theory नाम की एक कॉन्सेप्ट है, वो अगर मेरे इंस्टीट्यूट में आप पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि ये ऐसा क्यों होता है। सिमिलरली अगर आप आ, मेरे वेबसाइट पर जाके स्टूडेंट्स के टेस्टिमोनियल्स भी देखोगे तो भी आपको पता चलेगा कि contrarian theory किस तरह से काम करती है। यहाँ से मार्केट क्यों गिरा ये हमने पहले बताया था। This is a contrarian theory, this is not a support and resistance theory, this is not the demand and supply theory. We have got a lot of more thing in our contrarian theory. So it is a consolidation. So if at all I want to, but slightly uh, bearish uh, मेरा view है, uh, slightly bearish है but consolidation है. So I would like to sell the call only. I will not sell the put. I will sell the call. अगर मैं डेली जिसमें जाता हूँ तो डेली चार्ट में मुझे लगता है कि it is the price सत्ताईस हज़ार टू सेवेंटी थ्री, ये ऐसी प्राइस है कि जहाँ से मार्केट गिरने की संभावना बहुत ज़्यादा है। फिर भी ये डेली में भी ये कंसोलिडेशन में है। देखिए यहाँ से गिरा है, यहाँ से ऊपर गया, so this is in consolidation. So maximum आपका कॉल और पुट का आ, जो ये है, मतलब करंट मार्केट से नज़दीक वाले कॉल और पुट आप सेल कर सकते हो। जैसे वीकली के लिए अपन ने दूर के किया था, डेली के लिए थोड़े नज़दीक के कर सकते हो। और देखिए उसकी जो प्राइस है वो प्राइस मैंने जो आपको ऑलरेडी कैलकुलेटर दिया है, जो मेरे स्टूडेंट्स हैं उन्हें मालूम है, मैंने कैलकुलेटर दिया है, उससे वो डिसाइड कर सकते हैं कि कौन से प्राइस उस वक्त रहेगी।
वो और उस प्राइस को आप सेल कर सकते हैं। लेकिन मतलब ये डेली व्यूज़ भी मेरा स्लाइटली बेरिश है, लेकिन मोस्टली कंसोलिडेशन में है। हम वीकली डेली देखा है, अभी हम जाते हैं intraday या बी टी एस टी के लिए, तो intraday और बी टी एस टी के लिए ये हमारा ट्रे व्यू है। तो इसको हम सेल करेंगे सत्ताईस हज़ार वन एटी सत्ताईस हज़ार वन सेवेंटी एट के अगर नीचे आता है तो हम इसके नीचे सेल करेंगे और हमारा जो stop loss रहेगा सत्ताईस हज़ार तीन सौ तीस। और इसी तरह से मेरा पहला टारगेट रहेगा twenty six nine fifty six, somewhere here it will be my first target and second target will be twenty six eight zero four. Similarly अगर ये नीचे आता है और नीचे आके इसके ऊपर जाता है सत्ताईस हज़ार जीरो ट्वेंटी, इसके ऊपर जाता है तो मैं बाइंग में रहूँगा, यहाँ आने के बाद ऊपर जाता तो मैं बाइंग में रहूँगा और मेरा stop loss छोटा सा रहेगा twenty six thousand nine twenty somewhere, यहाँ मेरा stop loss रहेगा और आ, मेरा टारगेट रहेगा सत्ताईस हज़ार तीन सौ तीस यहाँ तक का। So this my first target and second target will be सत्ताईस हज़ार सेवन नाइन्टी वन। सो मैं मेरे एक्सेल शीट में जाता हूँ और ये जो मैंने अभी आपको फिगर्स बताई है वो हम लिखने की कोशिश करेंगे। तो bank nifty दोस्तों करंट मार्केट है सत्ताईस हज़ार टू सिक्सटी नाइन। मेरा swing के लिए कंसोलिडेशन है, मैं शॉर्ट कर सकता हूँ कॉल और पुट। डेली के भी मेरा नॉन डायरेक्शनल है, मैं शॉर्ट कर सकता हूँ कॉल और पुट, लेकिन मेरा intraday या नेक्स्ट डे के लिए या फिर नेक्स्ट मतलब इसको थोड़ा सा हम आ, क्या कह सकते हैं बी टी एस टी और एस टी बी टी जिसको बोलते हैं वो कर, कर सकते हैं। So if it falls below सत्ताईस हज़ार वन एटी वन, जैसे मैंने अभी एक्सप्लेन किया था, मेरा stop loss रहेगा सत्ताईस हज़ार तीन सौ तीस, मेरा loss maximum one five zero रहेगा, मेरा फर्स्ट टारगेट रहेगा twenty six nine fifty six, मेरा प्रॉफिट रहेगा one eighty one, second target रहेगा twenty six eight zero four जिसमें मेरा प्रॉफिट रहेगा थ्री एटी फाइव। ये वन फिफ्टी मेरा लॉस और first target one eighty one, risk reward ratio match होता नहीं। फिर अगेन रिपीट कर रहा हूँ, ये मेरा पहला टारगेट है, ये मेरा फाइनल टारगेट नहीं, मेरा फाइनल टारगेट ही है। सिमिलरली अगर मार्केट सत्ताईस हज़ार जीरो टू पर आता है तो और यहाँ से ऊपर जाता है तो मैं लॉन्ग रहूँगा यहाँ पर, आ, और यहाँ पर मैं लॉन्ग रहूँगा मेरा सत्ताईस हज़ार जीरो टू के पहले ऊपर, और stop loss रहेगा twenty six nine two two zero जिसमें मेरा लॉस रहेगा हंड्रेड, मेरा टारगेट रहेगा सत्ताईस हज़ार तीन सौ तीस, मेरा प्रॉफिट रहेगा तीन सौ दस, मेरा सेकंड टारगेट रहेगा सत्ताईस हज़ार फाइव नाइन्टी वन, सो मेरा प्रॉफिट है फाइव सेवेंटी वन। यहाँ मैं लॉन्ग करूँगा, ये मेरा लॉन्ग की ये है और ये मेरा है शॉर्ट की।
तो it falls below and then goes up, and it falls below and then this is the you know short के लिए, this is the long के लिए।
दोस्तों, अगर आप ऑप्शन साइंस साइंटिफिकली सीखना चाहते हैं और करंट भाव में कौन सी स्ट्रैटेजी बिठाना चाहिए यह जानना चाहते हैं, तो ये जैसे कि option Greeks, delta, theta, gamma, vega scientifically सीखना चाहते हैं तो आप मेरे यूट्यूब के चैनल पर ऑप्शन साइंस के चैनल पर आप सीख सकते हैं, या मेरे इंस्टीट्यूट भांडुप में स्थित है prime technical prime academy prime academy में आप आपका स्वागत है, वहाँ भी आप सीख सकते हैं। देखिए दोस्तों, आज मैंने जो भी ट्रेड्स दिए आपको, ये सब मेरे contrarian theory के बेसिस पर दिए हैं। यह मेरा आ, ये नहीं है कि आप जिस जिस तरह से मैंने दिया है उसी तरह से आप ट्रेड कीजिए, ऐसा मेरा कहना नहीं है। और मैं आप जब भी ट्रेड करोगे तो आप अपने जवाबदारी से अपने फाइनेंशियल जो कंसल्टेंट है उसके सलाह पर कीजिए। ये तो मेरा केवल व्यू है और इसके लिए अगर किसी भी क्लाइंट्स का लॉस होता है, प्रॉफिट होता है, उसके लिए मैं जवाबदार नहीं हूँ। और thank you दोस्तों, और मैं चाहता हूँ कि आप आपके अच्छे ट्रेड्स बने, हर ट्रेड्स आपका सक्सेसफुल हो, और इस सद्भावना के साथ और इस आशा के साथ मैं ऑप्शन गुरु नरेश यावलकर आपको विदा करता हूँ। धन्यवाद।